बुल्स इस समय कंप्लीट कंट्रोल इस मार्केट का लेते हुए।
जी हाँ, पूरी तरह से यहाँ पर आप कह सकते हो तेजी हावी है और खास बात यह है कि हम खुले मजबूत और मजबूती दरअसल दिन भर कायम रही है। जो नॉर्मली होता है कि एक अच्छा खासा ओपन आपको मिल जाए, फिर थोड़ा सा बाजार संकोच करता है या फिर हल्का सा फिसल जाता है, वैसी स्थिति आज नहीं देखने को मिल रही है। सत्रह पांच सौ के दायरे में ही निफ्टी ट्रेड करता हुआ। निफ्टी बैंक ऑफ कोर्स पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से तो डिसाइसिव आउट परफॉर्मर है और आज वो आउट परफॉर्मेंस फिर देखने को मिली है। बस कल तक यहाँ पर निजी बैंकों की लीडरशिप थी, आज इक्वल पार्टिसिपेशन सरकारी बैंकों में देखने को मिला है। चाहे आप कहिए बैंक्स या फिर आपके metal stocks, real estate stocks, लेकिन एक खास बात इस तेजी की यह भी है कि एक अच्छी खासी खरीदारी रिलायंस इंडस्ट्रीज, आईटीसी और एलएनटी जैसे दिग्गजों की तरफ से भी आती हुई दिखाई दी है। तो आप कह सकते हैं ये एक कोहेसिव रैली है, ज्यादातर स्टॉक्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं। एक ही इंडेक्स आपको हल्का सा नेगेटिव में दिखाई देगा, वो लार्जली फार्मा इंडेक्स होगा, वो भी फ्लैट है, ऐसा नहीं है कि बहुत पिट गया। और मिड कैप्स की तरफ से भी प्रदर्शन अच्छा खासा, लगभग 275.2 पर। तो ये है फिलहाल मार्केट की स्थिति अब तक। अब यहां से आगे आपकी क्या रणनीति होनी चाहिए, इस क्लोजिंग में कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट होंगे उसकी बात करेंगे। अनुज आपको डिटेल में बताएंगे कि किस तरह से मार्केट अब पॉइज्ड है और ऑफकोर्स वीरू आपको एफएनओ वाले स्टॉक सेटअप दिखाएंगे। लेकिन अनुज, खास बात यह है कि हम दरअसल आज लगभग फिफ्टीन, सेवनटीन फाइव थर्टी थ्री तक पहुंचे और ऐसा नहीं है कि वहां से एक कट देखने को मिला, उसी के आसपास ये जो मार्केट बन, बैठ रहा है, क्या बेस बना रहा है पांच सौ के करीब?
बिल्कुल, देखिए हर्षदा, आज जो हमारी सुबह की कमेंट्री थी वो भी क्या थी कि सत्रह चार सौ पचास से पाँच सौ एक प्रॉफिट बुकिंग जोन है, वहां पे आप प्रॉफिट बुक करिए और उसके बाद साइड में बैठ जाइए, क्योंकि इंट्राडे में आपको शायद ज़्यादा मार्केट जूस ना दे निफ्टी पर। लेकिन बैंक निफ्टी में एक बहुत क्लियर कॉल था कि बैंक निफ्टी में आपको हल्का सा भी माइनर डिप शुरू में अगर मिले तो उसको बाय कीजिए और चालीस पाँच सौ के करीब बैंक निफ्टी जाने का दम रखता था कि बैंक निफ्टी सुबह खुला था करीब पॉइंट सेवन परसेंट ऊपर और अब बैंक निफ्टी करीब करीब वन पॉइंट वन परसेंट ऊपर। ये जो आपने एक मजबूत इंडेक्स है इस पे दांव लगाया, इसका एक फायदा है। तो निफ्टी में एक कंसोलिडेशन है सत्रह पाँच सौ पर और बैंक निफ्टी में एक, एक तरीके का ब्रेकआउट है। तो बैंक निफ्टी में खुलने के बाद मजबूती बढ़ी, निफ्टी में खुलने के बाद थोड़ा कंसोलिडेशन हुआ। ये दो चीजें मेन हुई हैं। अब यहाँ से आगे क्या, देखिए निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों काफी इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास हैं क्लोजिंग लेवल पर। निफ्टी सत्रह पाँच सौ के पार जाने की तैयारी कर रहा है और बैंक निफ्टी चालीस हज़ार पाँच सौ के पार जाने की कोशिश कर रहा है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जिन पर आपकी नज़र होनी चाहिए। और कुछ आंकड़े मैं देख रहा था, जैसे इंडेक्स पे निफ्टी में सत्रह चार सौ, सत्रह पाँच सौ, सत्रह चार सौ पचास, ये सब के सब पुट्स, इनमें अच्छा खासा एक ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप हो रहा है। और सत्रह पाँच सौ, सत्रह छः सौ, सत्रह साढ़े पाँच सौ कॉल, इनमें भी ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप अच्छा खासा हो रहा है। बैंक निफ्टी में एक काफ़ी पुट राइटिंग है चालीस, दो सौ चालीस, तीन सौ पर, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ है कि कॉल राइटिंग अभी भी जारी है चालीस, तीन सौ और चालीस, चार सौ पर। तो इंटरेस्टिंग है ये। जो मैं सुबह से भी एक बात कह रहा था उसमें वापस रिपीट करूंगा, इस मार्केट में अब आपके लिए ट्रेड्स बहुत सिंपल हैं। मंथली ऑप्शंस के थ्रू इस मार्केट को ट्रेड करिए और उसमें स्पेशली बैंक निफ्टी, क्योंकि बैंक निफ्टी में एक अच्छा खासा मोमेंटम है। एक लग रहा है चांस मुझे हर्षिता कि अक्टूबर के एंड तक शायद बैंक निफ्टी अपना ऑल टाइम हाई भी अटेम्प्ट करे। अक्टूबर के हाई तक नहीं तो नवंबर हाई तक तो करेगा ही वापस बैंक निफ्टी अपना ऑल टाइम हाई। निफ्टी में ऑल टाइम हाई में अभी भी थोड़ा टाइम लगेगा क्योंकि निफ्टी में अभी थोड़ा सा एक अभी भी आईटी और बाकी जो सेक्टर्स हैं उनका थोड़ा सा वेट है जो थोड़ा सा नेगेटिव है, लेकिन सत्रह पाँच सौ और चालीस पाँच सौ ये दो इंपॉर्टेंट लेवल से बात वॉच आउट करने के लिए।
तो सत्रह पाँच सौ और चालीस पाँच सौ ये इंपॉर्टेंट स्तर, उन पर नजरें रहेंगी और ऑफ कोर्स इसको रिविजिट करेंगे भी जब हम क्लोजिंग की तरफ बढ़ते हुए दिखाई देंगे। आ, लेकिन जिस तरह का आज मोमेंटम देखने को मिला और लार्जली सभी सेक्टर्स की तरफ से प्रदर्शन मजबूत है। वीरू, आपने I am sure F&O data खूब खंगाला होगा, जब आप ऑप्शंस डेटा पढ़ रहे हैं स्टॉक स्पेसिफिकली क्या दिख रहा है?
देखिए हर्षदा, एक चीज तो यह है, पहले आज मुझे थोड़े से ज्यादा खुशी है स्टॉक्स देख के, वो ये क्योंकि बीएचएल डेरिवेटिव्स में टॉप गेनर है।
मैं इनफैक्ट आपसे यही पूछने वाली थी कि आपकी शक्ल पे जो अलग से ग्लो है उसका कारण क्या है?
बीएचएल जो है वो डेरिवेटिव्स में
ये सिर्फ तेजी की वजह से नहीं हो सकता है।
आ, एक खुशी नहीं नहीं एक खुशी है बीएचएल जब टॉप गेनर होता है तो होती है करीब करीब पौने नौ परसेंट ऊपर है, बट ऑन सीरियस नोट है हर्षदा, दो चीजें हैं। आज आप देखिए कि अगर आप सेक्टोरियल ओआई एडिशंस को देखिए तो देखिए टॉप ओआई एडिशन हुआ है आज इंफ्रा स्पेस में, और यहाँ पे अदानी एंटरप्राइजेस ने, कंटेनर कॉर्प ने बाजी मारी है टॉप ओआई गेनर्स। अगर आप देखें तो इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेस है। उसके बाद अगर आप आ, मीडिया स्पेस में आए तो जी ने अगर आप देखें तो आई थिंक जैसे ही वो ब्लॉक सुबह सुबह इनिशिएट हो गया था उसके बाद कोई प्रेशर था नहीं, एक स्ट्रांग मूव 25.7% का वेरिएशन, शानदार मूव। लेकिन बैंक निफ्टी की स्ट्रेंथ को स्पॉन्सर करने वाले तीन स्टॉक्स, और वो भी तीनों दिग्गजों ने आज कमाल संभाली हर्षदा, लगभग 6.1% ओ एडिशन, बैंक निफ्टी चालीस पांच सौ की ट्रेजेक्टरी में है। और स्टिल आप देख लीजिए हर्षदा, आईसीआईसीआई बैंक, कोटक और एचडीएफसी बैंक, ये तीनों कॉन्ट्रैक्ट्स आज डेरिवेटिव्स में within the banking basket top OI gainers हैं। आईसीआईसीआई बैंक ट्वेल्व, ट्वेंटी टू पॉइंट टू, कोटक करीब करीब थर्टीन पॉइंट सिक्स और एचडीएफसी बैंक करीब करीब ग्यारह परसेंट। इस बाजार में हर्षदा एक और चीज है कि आई मीन स्ट्रेंथ को बाय करने में बाजार हिचकिचा नहीं रहा है। Look at TVS Motors, 18% OI addition. I mean two wheeler space में बजाज ऑटो भी है, हीरो मोटोकॉर्प भी है, बट उनकी वीकनेस को कोई बाय करने को अगर आप देखें ज्यादा आतुर नजर नहीं आ रहा है। टीवीएस मोटर्स पे खासा फोकस हुआ है at it all time high 18% buildup.